यहाँ पे डिग ले पड़े हैं है गाइस वेलकम बैक टू माई न्यू व्लोब तो अभी वज़े शुबे के पूने साथ और आज हम जाने वाले हैं नागोर, पाली टो नागोर तो अभी जो है बस जो है लग में पूने आट बज़े हैं तो अभी शिर्फ एग गंडा है, हमें अब पास तयार होने के लिए तो अब जोली से पहले चाई पीते हैं फिर तयार होते हैं तो अभी चाई तयार हो रही है दो चाई पीके रेड़ी है तो अब हम कर लेते हैं अपने पैकिंग यह रहा बेक यह डाइरी यह पावर बैंक और मास्क और यह कुछ कपड़े हैं तो अभी निकल रहे हैं हम बाइक पे बाइक थोड़के आएगा बस में चलिये चलते हैं शिदा नागोर यह रही बस तो अभी देट गये हैं बस में और धनुकुम भी आज हमारे साथ चल रहा है नागोर तो नागोर गुम के आएंगे और नागोर में ही हमारा तोनों का गाम वही पे हैं तो जाके आएंगे तो अभी हैं जोथबूर में और अनुकुम को भी लेके आए हैं हम आज साथ में नागोर कुमार के लाएंगे तो अभी बच गए हैं सुबह के दस और अभी हमें जोथबूर में इस बड़ी बिल्डिंग के सामने हैं और यहां पे बस रुकी हैं कुछ टाइम के लिए लोग नास्ता वगेरा कर लें इसलिए और अब जो हैं कि यहां से रवान हो कि सुबह के दस तो बज गया है और 12 बजे के सपास पहूंच जाएंगे काओं हं अब्य पहुंच गया हूं मैं खरनाल में और यही मैरा गाऊ है और अभी बज गया है बारा और अभी भी काफी ज्यादा दूआ हो रखा हैं वोग आई हुई हैं तो आपको यहां का शिन दिखा देता हूं और मेरा गाव जो है, यही जोद्पोर नागोर आइवे पर ही है तो कुछ नजारा दिखाता हूं में आपको तो यह है वीरतेजा जैनवेस्तली खरनाल इस साइड में जो है गाव है और यह नागोर इस साइड नागोर तो यह है वीरतेजा जी का मंदिर है वी आ गया हूँ गर में और यह कुछ सेनी आगा और यह हमारे दादा जी और यह दादे जी जो यही गाओ में रहता है तो अभी बेज़े हैं साड़े बारा और दादी जी ने खाना तयार रखा हैं और दादा जी अपने दुकान वीजी है अभी जा रहे हैं और यह यहां पर किलाने की दुकान है जो चलाते हैं यहां पर गाओ में तो खाना आ गया अब खाना खाते हैं तो अब खाना खाते हैं फिर मिलता हूँ मैं आपसे देटा तो अभी खाना था लिया है और अब जा रह ज्ञादा है फोग चलते हैं उपर क्योंकि यहां पे जो हैं कल ही बारिस हुई है है तो शर्दी आज कम है पर फोग ज्यादा है तो यह देखिए दूर-दूर तक स्रब दूरा ही दूरा दिखाई दे और चारों तरफ गाव हैं तो यह हमारा गर यहां पर यह कुछ यहां का सीन है और चलते हैं नीचे और एक है यहां पर उपर एक रूम काफी दिनों से यह बंद पड़ा है काफी दूल है यहां पर तो पहले तो जल्दी से यहां पर सभाई करनी हो भी तो सबसे पहले सबाई को स्टार्ट गरते हैं यह रहा जाड़ू यहां पर जल्दी से नॉर्मल उपर उपर से थोड़ा दूल जम रखी हैं इसे निकालते हैं यह तो हो गई साफ तो थोड़ी देर रेश्ट करेंगे तो यह है हमारे दादी जी और बढ़ी आए बढ़ी आए एक तो मौके हैं तो तुमीत पानी बस रड़ी है बस रड़ी रेट है इनके तो और शेट में लेता जिसको फेल चकली भी गाम में तमझा करां गाम में तमझा करते हैं यह तो ओके अभी बज़ गए हैं दो तो साम को आप गूमने जाएंगे हम आपको सीन जरूर दिखा द हुआ हो और उनकों भी जिखा रहा हुँ अभी आया है तो इनो ने भी नहीं देखा था तो मैंने आके इससे open किया है और अब देखते हैं तो अब भी निकल गया है केट में और दानीजी के साथ तो सबसे पहले निकालते हम पाइक को पाहर यह जिंदी पाइक और निकालते हैं बाहर और सिधर चलते हैं के तो अभी आ गये हैं खेट में और यहां पर बढ़ काफे ज्याद़ दो बोर नोगण अपड़िया बोर मोक् तो अभी चुक लिए है हमने बोर को अभी काफी ज्यादा पड़े है यहाँ पीछिव तो अभी यह रहा है इन में से लग करना होगा क्योंकि यह निच्चे से निकाले हैं जाड़के से तो पहले इन्ने अलग करते हैं काफी टेम लग इसमें पी तो चलते हैं अब फिर घर की तरफ अब जमा बोल्ड यार सारी बोल्ड यार शुब लिया बोल्ड अब तो भी आ गये हैं गर पर और जल्डी से खेले से निकालते हैं बाहर बोल को और यह हो गा तो अब इसमें निकालेंगे यह सारे तो अब निकालते हैं इन में से बाहर और बाहर बिखर गये हैं तो हम दो बज़े गये थे और अभी बज़े गये हैं चार और दो गिंटे में कुछ तोड़े से काफी ज्यादा तो यह लेके आए थे और अभी डादी जी गये हैं बाहर और दादा जी को भी दिखाता हूं चलते हैं दुकान में और वो रहे तास खेल रहे हैं तो हमारे गाउं में टाइम पास का एक ही जरिया है जो है तास कट्स खेलता है यह लोग की कट्थे हो जाते हैं और बीट के खिलता है पूरे दिन ट्रैम पाश में बहुता जलता है पूम की चाहर यह शांक के साड़े चार और यह कह एक कोषل अहाई ही गांङ का नंमूना कुमिन थर यह कर दे भार अरे इदर आ यार हम चलते है उपर चट उपर कुछ दिखा दिया क्या दिखा इतना है तो आज के इस लोग को यहीं प्रेंड करते हैं मिलते हम कल पिर नए एक नए प्लोग के साथ अब तक लिए जैहिन जैवारत इस नमूने के साथ इधर रेख हाई कर दें बाई कर दें जो से बोल हाथ से कर बाई बाई